शिक्षा mitaan के अभिनव प्रयोग के बारे में आपको मैंने एक जानकारी अपडेट की थी जो कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी जिला बीजापुर की तरफ से प्रसारित की गई थी। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं ज़ीरो PERIOD। ज़ीरो PERIOD में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उसी नोटिफिकेशन के एक अपडेशन के बारे में। शिक्षा mitaan के बारे में एक विज्ञप्ति आई थी और उसमें बीजापुर ज़िले में ये नियुक्तियाँ होनी थी जो स्थानीय स्तर पर होनी थी। इसमें थोड़ा सा संशोधन उन्होंने किया है, उस संशोधन का अपडेट लेकर मैं इस वीडियो में हाजिर हूँ। ये नोटिफिकेशन है उनका, उसमें यह कह रहे हैं कि कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी बीजापुर छत्तीसगढ़ के विज्ञापन क्रमांक 1231 और ये उसका क्रमांक दिया है, शिक्षा mitaan 2022-23 बीजापुर दिनांक 24/8/2022 के अनुसार शिक्षा mitaan हेतु विज्ञापन जारी किया गया था और उक्त विज्ञापन के चयन प्रक्रिया में निम्नानुसार संशोधन किया जाता है। तो जो नोटिफिकेशन था उसमें जो करेक्शन हुए हैं, जो अपडेशन हुई है, उसके बारे में ये विज्ञप्ति है। कहा यह गया है कि शिक्षा mitaan चयन हेतु प्राथमिकता सर्वप्रथम राजस्व जिला बीजापुर के आवेदकों को प्राथमिकता दी जाएगी। मतलब प्राथमिकता का पहला क्रम ये होगा कि अगर आवेदक बीजापुर जिले से हैं तो सबसे पहले प्रायोरिटी उनकी होगी। अगर जिले में उम्मीदवार उपलब्ध नहीं होंगे तब दूसरी प्राथमिकता राजस्व संभाग को दी जाएगी। मतलब रेवेन्यू डिवीजन जो होगा बीजापुर का, वहाँ के कैंडिडेट लोग को, को ही प्रायोरिटी दी जाएगी। अगर वो लोग उपलब्ध नहीं होंगे तो अंतिम में फिर संभाग स्तर पर, और संभाग स्तर पे भी नहीं कोई मिल, मिल पाएँगे तब शिक्षा mitaan की व्यवस्था का क्षेत्र राज्य स्तर होगा। तो इसमें केवल प्रायोरिटी को ही चेंज किया गया है। पहले उसमें केवल बीजापुर जिले के युवाओं से आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए थे, उस बिंदु को थोड़ा सा संशोधन किया गया। संशोधन करके यह कहा गया है कि अगर बीजापुर जिले से नहीं मिल पा रहे हो तो संभाग से, संभाग से नहीं मिल पा रहे हो तो फिर राज्य स्तर पर यह काम किया जा सकता है। जिला, संभाग और राज्य, तीन स्तर पर ये जो नियुक्तियां हैं उसमें प्राथमिकता दी जाएगी। पहली प्राथमिकता अभी भी यही कही गई है कि बीजापुर जिले के अगर निवासी हैं तो उनकी प्राथमिकता पहली होगी। तो अगर आपने आवेदन किया है या नहीं किया है तो ये दोनों स्थितियों में आप इस जानकारी को समझ सकते हैं। ये जानकारी आपके काम की हो सकती है। इसी तरह के काम की जानकारियों को देखते रहने के लिए आप बने रहिए ज़ीरो PERIOD के साथ। नई नई जानकारियों के साथ आपसे अपडेट होते रहेंगे। फिर नई वीडियो में आपसे मुलाकात होगी और इस मुलाकात के वादे के साथ इस वीडियो को मैं यहीं विराम देता हूँ। नमस्कार, अपना ख्याल रखिए और उनका ख्याल रखिए जो आपका ख्याल रखते हैं। धन्यवाद।